नमस्कार, मैं हूं अमित और आप देख रहे हो मेरा YouTube channel dreamct tutor. तो DreamCT tutor में आपका स्वागत है। तो आज की जो हमारी टॉपिक है वो है after effects में कि जब हम लोग कीज़ ऐड करते हैं, जब भी हम लोग वहाँ पे स्टॉप वॉच को इनेबल करते हैं, जो कीज़ वगैरह लगते हैं, तो उसको हम लोग बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के कीज़ वहाँ पे अवेलेबल हैं एंड then उन कीज़ को हम लोग किस तरह से यूज़ में लेंगे वो हम लोग देखने वाले हैं। लाइक बहुत सारे ऐसे कीज़ हैं जैसे कि ईज इन ईज, ऐसे बहुत सारे कीज़ हैं जो हम लोग आज के टॉपिक में कवर करने वाले हैं। तो आज का जो टॉपिक है वो completely all types of keys हम लोग देखने वाले हैं इन after effects. तो चलिए सीधा चलते हैं अपने कंप्यूटर में एंड then देखते हैं कि हम लोग कीज़ को किस तरह से यूज़ में लेते हैं।
ओके, तो आज हम लोग दो टॉपिक्स को कवर करेंगे बेसिकली after effects में। तो फर्स्ट हम लोग देखने वाले हैं कि आप की फ्रेम्स को कैसे यूज़ में ले सकते हो, because of after effects में बहुत सारे कीज़ है, like ease in ease keys है, ईज इन है, ईज आउट है, फ्रेम होल्ड भी आपका एक कीज़ आते हैं। तो ऐसे कीज़ हमें मिलते हैं after effects में। तो सबसे फर्स्ट हम लोग आ जाते हैं यहाँ पे अपने after effects में, और आपको करना क्या है, सबसे फर्स्ट मान लो मैंने यहाँ पे दिखाने के लिए मैं कुछ ले लेता हूँ इमेजेस, I mean footages. तो मेरे पास ये मैंने एक बैकग्राउंड सेट कर लिया फर्स्ट। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे एक बैकग्राउंड सेट कर लो कुछ ऐसे। तो मैंने एक बैकग्राउंड ले रखा है कुछ ऐसा, तो बैकग्राउंड मैंने ले रखा है कुछ ऐसे। उसके बाद मुझे करना क्या है, यहाँ पे आप लेकर आ जाओ एक एरोप्लेन को भी मैं लेके आ जाता हूँ। I think बहुत बड़ी साइज़ है तो मैं इसे भी थोड़े से छोटे साइज़ में ले लेता हूँ। I think इतना काफ़ी है। ओके, और मैं यहाँ पे रख देता हूँ। तो मैं ये दिखाने वाला हूँ फर्स्ट ईज इन ईज वगैरह जो होते हैं वो किस तरह से यूज़ में हम लोग लेते हैं एनिमेशन में, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। Because जो हमारा मोशन ग्राफिक है बेस्ड, कम्प्लीटली बेस्ड है टाइमिंग एंड then हमारा जो स्पीड है एनिमेशन के उस पर बेस्ड है। तो अभी मैं क्या करने वाला हूँ, आप इसको थोड़े से साइज़ थोड़े इंक्रीज़ कर लो, I think इतने काफ़ी हैं जहाँ तक आपको चाहिए होंगे। तो मैं यहाँ पे जाकर ले लेता हूँ, 50% रख लेता हूँ मैं। तो 50% में मैंने रखा हुआ है अपने इससे। एंड then मैं यहाँ पे 2-3 कॉपीज़ ले लेता हूँ अपने एरोप्लेन के कि आपको पता चले कि ये किस तरह की एनिमेशन हो रहे हैं यहाँ पे। ओके, तो मैं क्या करूँगा, फर्स्ट लाइक पोजीशन मेरा यहाँ पे है सोर्स एंड then destination मैं यहाँ पे कर दूँगा, कहीं पे भी करूँगा। अब इसकी 2-3 कॉपीज़ बना लेता हूँ मैं, जैसे कि मान लो मैं कंट्रोल डी टी कर लेता हूँ, यहाँ पे 2-3 कॉपीज़ बन गए। एंड then मैं इसकी ना पोजीशन चेंज कर देता हूँ, लाइक थोड़े से ऊपर में ही रख देता हूँ यहाँ पे ऐसे करके स्ट्रेट। तो 2-3 मैंने ऐसे कॉपीज़ बना रखे हैं कुछ ऐसा।
एंड then मैं इसमें अप्लाई करने वाला हूँ एनिमेशन कीज़। ओके, तो आपको करना क्या है, सिंपली आप यहाँ पे भी जाओ एंड then यहाँ पे पोजीशन ले लो, इसके भी पोजीशन ले लो एंड then इसके भी पी प्रेस करके पोजीशन ले लेना। अब सब पे पोजीशन मैंने डाल दिया 1 2 एंड then 3 aeroplanes पे। एंड then यहाँ पे फर्स्ट क्लिक कर देता हूँ अपने, I mean मैं इनेबल कर लेता हूँ अपने स्टॉप वॉच को। तो click click and then click करके आप इनेबल कर लो इनसे। एंड then चले जाओ, मान लो 3 फ्रेम्स में जाता हूँ, उससे ज़्यादा मत लेना because आप कम्प्लीटली ये स्लो मोशन में मुझे नहीं दिखाने, तो मैं 2 और 3 सेकेंड्स में मैं रख लेता हूँ, I think 2 रख लेता हूँ मैं। एंड then 2 frames में मैं क्या करता हूँ, 1 बाय 1 मैं इन सभी को मैं मूव करता हूँ। तो मैं फर्स्ट इसको शिफ्ट प्रेस किया एंड then move कर दिया लाइक यहाँ से यहाँ तक, इसे भी मैंने सेलेक्ट किया एंड then shift press करके मैंने यहाँ से यहाँ तक मूव कर दिया। ऑलमोस्ट सभी के पोजीशन सेम है। एंड then इसे भी मैंने क्या किया, सिंपली क्लिक किया, शिफ्ट प्रेस करके मैंने इसे स्ट्रेट ले लिया यहाँ से यहाँ तक। ओके, तो इस तरह से हम लोगों ने बना लिए। अच्छा, कभी कभी ये भी प्रॉब्लम आते हैं, मेरे से पूछे गए हैं ये सवाल एंड क्वेश्चन कि जब आप एनिमेट करते हो तो मुझे ये वाले लाइंस नहीं दिखते हैं। तो अगर आपको मान लो पाथ नहीं दिख रहे हैं या फिर पाथ कटता हुआ सा जाता है, तो आपको करना क्या है, सीधा आप चले जाओ यहाँ पे एडिट में, प्रेफरेंसेस में चले जाओ एंड then preferences में आप जाकर ना डिस्प्ले पे आप पहले आ जाओ। ओके, जब भी आप डिस्प्ले में आओगे यहाँ पे तो आपको यहाँ पे दिखेगा नो मोशन पाथ। अगर ये क्लिक रहेगा तो आप अपने पाथ को देख नहीं सकते हो। दूसरा, अगर मान लो 5 सेकेंड्स तक रहेंगे तो 5 सेकेंड्स तक के जो ड्यूरेशन वाले पाथ है वही दिखेंगे, उसके बाद वो सिर्फ कटता हुआ सा ऐसा दिखता चला जाएगा जैसे पाथ इरेज होता हुआ सा जा रहा है। तो मैं हमेशा रिकमेंड करूँगा कि जब भी आप एनिमेशन कर रहे हो, मोशन ग्राफिक कर रहे हो after effects में, तो आप ऑल कीज़ को यहाँ पे इनेबल कर लेना, क्योंकि ये करने के बाद आपको क्या होएगा, जो भी पाथ आप देख रहे हो ना वो आपको दिखाई देंगे, अदरवाइज़ वो दिखते नहीं है। अगर नो पाथ रहेगा तो पाथ कम्प्लीटली नहीं दिखेंगे। Because मेरे जो एक व्यूअर्स हैं उसने भी क्वेश्चन ये मुझसे किया था कि मुझे जब भी मैं एनिमेट कर रहा हूँ तो पाथ मुझे दिख नहीं रहे हैं, because of कि उनके जो मोशन पाथ है ना वो यहाँ पे नो मोशन पाथ क्लिक्ड होगा। सेकेंड थिंग कि जो 5 सेकेंड से या 5 फ्रेम्स तक के ही दिखेंगे, उसके बाद वो इरेज होना स्टार्ट हो जाता है, मतलब दिखना बंद हो जाता है। तो always select all key frames, okay, ये हमेशा याद रखना, मेक श्योर कि ऑल की फ्रेम्स आपका इनेबल हो and then hit on okay button. Okay, तो ये काम मेक श्योर कि आप कर लो। उसके बाद आप देख सकते हो कि अभी जो मेरा एनिमेशन है ना यहाँ पे वो ऑलमोस्ट कुछ ऐसे हैं। ओके, तो जो स्टार्ट हो रहे हैं वो भी सेम स्पीड में एंड में भी जाकर हमारा सेम कंप्लीट हो रहा है। मैं क्या चाहता हूँ यहाँ पे कि जैसे कि मान लो मैं फर्स्ट वाले जो टॉप वाले या मिडिल वाले जो मेरे एरोप्लेन है, सो फर्स्ट आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेने हैं कीज़ को, फिर राइट क्लिक कर लेना एंड then यहाँ पे की फ्रेम पे आप जाओगे ना तो फर्स्ट आपका आता है ईज इन। ओके, अब ईज इन को कुछ इस तरह से समझो, जैसे कि मान लो मैंने ईज इन को अप्लाई किया यहाँ पे फर्स्ट, तो मैंने फर्स्ट को मैंने ईज इन लिया ओके, तो आप देख सकते हो कि स्टार्टिंग स्लो था एंड then fast वो पहुंचा, सबसे पहले पहुंचा। सी जो स्टार्ट है उसका वो थोड़ा स्लो है एंड then and हमारा फास्ट हो गया। अब आप इसको कुछ इस तरह से समझो कि अगर आपके घर में फ़ैन है एंड then fan को जब आप ऑन करते हो, स्विच देते हो, तो क्या होता है, फ़ैन स्टार्टिंग में थोड़े स्लो होते हैं एंड then फिर वो अपना स्पीड अप हो जाते हैं, मीन्स फास्ट हो जाते हैं, राइट। तो कुछ इसी तरह से हम लोग बोलते हैं ईज इन, मीन्स जब आप अप्लाई करते हो ईज इन तो उसके जो स्टार्ट होंगे वो स्लो होंगे एंड then and जो होगा वो थोड़ा सा फास्ट होएगा। इसको बोलते हैं हम लोग ईज इन, याद रखोगे आप हमेशा। उसके बाद सेकेंड वाले में आता हूँ, मेरे यहाँ पे मैं सेकेंड वाले को सिलेक्ट कर लिया एंड then right click कर दो एंड then इस बार मैं की फ्रेम असिस्टेंट में जाकर मैं ले लेता हूँ, जैसे मैंने लास्ट ले लिया था ईज इन, अभी मैं लेता हूँ ईज आउट। मैं ईज is नहीं ले रहा हूँ अभी, मैं बाद में दिखाता हूँ ईज is क्यों नहीं ले रहा हूँ, मीन्स ईज is क्यों नहीं ले रहा हूँ, अभी मैं ईज इन ले लेता हूँ। ओके, तो दोनों में कम्प्लीटली आप देखो कीज़ जो है ना वो कम्प्लीटली डिफरेंट आ रहे हैं because of कि दोनों बहुत डिफरेंट काइंड के एनिमेशन है, यानी जो उस पर अप्लाई हुआ है एनिमेशन वो थोड़ा सा डिफरेंट है। सी कुछ ऐसे। तब आप देख सकते हो कि ये जो दो एनिमेशन आपके जो जा रहे हैं, एक तो स्टार्टिंग में स्लो है मिडिल वाला जिसमें मैंने लगाया था ईज इन, अब ये ईज इन वाले स्टार्ट थोड़ा स्लो होते हैं एंड then फिर वो स्पीड पकड़ लेता है बीच में। सी, तो सबसे आगे ही आपको दिखेगा। ओके, उसके बाद हमारा आता है ईज आउट। ईज आउट में क्या होता है, जैसे कि स्टार्टिंग फास्ट है हमारा, जो ये वाला प्लेन है ये थोड़े से फास्ट जा रहे हैं स्टार्ट में एंड then जब लास्ट होएगा तो वो स्लो हो जाता है। ओके, अब इस तरह से समझो कि जैसे ही फ़ैन है या फिर कार आप चला रहे हो एंड then फिर कार में जब आप ब्रेक लगाते हो या स्टॉप करते हो तो फास्ट टू स्लो होते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं ease out. Okay, so ease in and then ease out, आप याद रखना ये चीज़। तो पहला तो आपका स्लो टू फास्ट है and then fast to slow है, तो ease in and then ease out में ऐसे होते हैं। लेकिन अगर मैं यहाँ पे थर्ड वाले पे लेता हूँ, मीन्स जो बॉटम वन है, ओके, आप देख सकते हो यहाँ पे जो लास्ट वन है उसको मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जाकर, अब यहाँ पे जाकर मैं ले लेता हूँ ईज is. Okay, तो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे एनिमेशन आपको दिख रहे होंगे। ओके, तो कुछ ऐसा है, यहाँ पे फर्स्ट वाला आपको ज़रूर दिख रहा होगा कि यहाँ पे थोड़ा सा स्लो स्टार्ट है एंड then last में थोड़ा सा स्पीड होते हैं, बट ईज इन आपको थोड़े बहुत ही आपको लगेंगे। ईज इन ईज और ईज जो होते हैं वो थोड़े से ऑलमोस्ट सिमिलर ही काइंड के होते हैं एनिमेशन। तो आप देख सकते हो थोड़ा सा फास्ट होते हैं, फास्ट ख़त्म ही होते हैं। ओके, कुछ ऐसे slow to fast, fast to slow, ऐसे होते हैं एनिमेशन हमारा ईजी इन। ओके, तो ये हमारा कुछ एनिमेशन कुछ इस तरह से हमारा वर्क में आता है, जो हम लोग 3 मैंने बताए थे वैसे। और एक मैं दिखा देता हूँ, मान लो फिर से मैं एक और एरोप्लेन को यहाँ पे लेके आ जाता हूँ, कुछ ड्रैग एंड ड्रॉप करो यहाँ पे अपने एरोप्लेन को, यहाँ पे आ गए। इसको भी मैं क्या करता हूँ, थोड़े से छोटे कर देता हूँ मैं साइज़ में।
ओके, कुछ ऐसे ले लिया मैंने। एंड then starting में जाकर आप पी प्रेस कर दो। इसके भी पोजीशन को मैंने यहाँ पे रख लिया है। अब इसको क्लिक करो फर्स्ट। अभी इसकी पोजीशन को मैं थोड़ा सा टॉप में रखता हूँ। ओके, एंड then इसको पोजीशन पर रख दिया। फर्स्ट पोजीशन यहाँ, सेकेंड में मैं थोड़ा सा इसको यहाँ पे रख दे रहा हूँ। फाइन, यहाँ पे जाकर मैं फिर से इसका एक और पोजीशन को थोड़ा सा और ड्रैग कर रहा हूँ, मीन्स इसके स्टॉपेज दे रहा हूँ 1 2 3 and then last fourth. Okay, and then third 3 seconds में मैं क्या करता हूँ, इसको यहाँ पे लेके आ जाता हूँ। फाइन, ऐसा कुछ मैंने किया हुआ है यहाँ पे एनिमेशन इस पे। ओके, अब इस पे आपको करना क्या है, सारे कीज़ को आप सिलेक्ट कर लो, ऐसे राइट क्लिक करो एंड then यहाँ पे मैं जाके ले लेता हूँ सिंपल सा टोगल होल्ड फ्रेम। ओके, जैसे ही आप टोगल होल्ड फ्रेम लेते हो तो आपको कीज़ अगेन थोड़ा सा डिफरेंट स्टाइल में मिल रहे होंगे। यहाँ पे सी थोड़ा सा एरो लेफ्ट में मिल रहा है, तो सारे कीज़ आपको थोड़े से डिफरेंट डिफरेंट मिल रहे होंगे यहाँ पे, आप देख सकते हो। ओके, तो इसका जो हम लोगों ने अभी फ्रेम होल्ड वाले जो ले रखे थे यहाँ पे toggle hold frame, okay I mean key frame, उसमें क्या होता है ना, जहाँ जहाँ पे आपने कीज़ लगाए थे ना, बस वहाँ वहाँ पे डायरेक्टली वो जाकर जंप करता रहेगा, कुछ ऐसा। उसमें एनिमेशन नहीं होते हैं, सिंपल सा वो क्या कर सकते हो आप, कुछ इस तरह से जंप करा सकते हो जहाँ जहाँ पे की फ्रेम पे आपने बना रखे हैं, कुछ ऐसे। तो सारे अलग अलग आपके परफॉर्मेंस देते हैं यहाँ पे की फ्रेम्स। तो कुछ इस तरह से आप यहाँ पे एनिमेशन कर सकते हो। तो ये डिफरेंट डिफरेंट काइंड्स के हमारे की फ्रेम्स हैं जिसके ऊपर हम लोग कुछ इस तरह से हम लोग की फ्रेम्स के जो प्रॉपर्टीज़ है उसको हम लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो ये तो हो गया हमारा एनिमेशन कि किस तरह से आप एनिमेशन करोगे, I mean कितने सारे यहाँ पे कीज़ हैं। बट इसको भी हैंडल करने के लिए हम लोग ग्राफ एडिटर में हम लोग वर्क में लेते हैं, जो कि मैं बाद में दिखाऊंगा, ग्राफ एडिटर का अलग टॉपिक में लेके आऊँगा। अब इसके बाद ये होता है कि आपने जो भी चीज़ बना रखा है यहाँ पे उसको आप सेव कैसे करोगे, मीन्स रेंडर कैसे करोगे, because render भी एक टॉपिक है यहाँ पे। तो अब जैसे कि मान लो मुझे रेंडर करने हैं तो आप पहले कॉम्प को सिलेक्ट कर लो, ओके, एंड then आप कॉम्पोजिशन में जाकर यहाँ पे ऐड टू रेंडर क्यू पे चले जाना। तो जैसे ही आप यहाँ पे ऐड टू रेंडर क्यू पे जाओगे, यहाँ पे आपके रेंडर के सेटिंग्स आ जाएंगे। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे जब भी आप इसको रेंडर निकालना चाहते हो अपने पूरे एनिमेशन को, उसको आप एनिमेट को पूरे का पूरा एनिमेशन को आप रेंडर निकाल सकते हो। बट मैं क्या करता हूँ यहाँ पे फर्स्ट मैं कॉम्प को मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ, I mean only 3-4 seconds का रखता हूँ एंड then right click करके मैं ट्रिम कॉम्प कर देता हूँ। बस 3 to 4 seconds का मैंने ले रखा है। उसके बाद फिर से मैं आता हूँ रेंडर क्यू में। अब रेंडर क्यू में आने के बाद आप सबसे फर्स्ट क्लिक करना है यहाँ पे रेंडर सेटिंग को। तो मैंने रेंडर सेटिंग में मैंने बेस्ट ले रखा है, आप भी ले लो। रेजोल्यूशन हमेशा फुल रखना, because of कि आपको हाई रेजोल्यूशन चाहिए होंगे, तो आप यहाँ पे रेंडर को हमेशा फुल पे रखना, I mean resolution को फुल पे रखना।
एंड then आपको कुछ करना नहीं है, यूज़ फ्रेम रेट 30 है, आप चाहो तो यहाँ पे 24 25 आप ले सकते हो यहाँ पे। एंड then okay कर दो। तो बेस्ट सेटिंग हमारे जो है वो आ गए यहाँ पे। उसके बाद जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग है कि आपको सेव कहाँ करना है, बट उससे पहले मैं ये देख लेता हूँ कि हम लोग किस फाइल फॉर्मेट में इसको निकाल रहे हैं, मीन्स इसके एक्सटेंशन क्या है। तो देखो एक चीज़ मैं बता देता हूँ कि अगर आपने अपने सॉफ्टवेयर के साथ साथ यहाँ पे अनकोडर यूज़ किया है या फिर इंस्टॉल किया है तो ही आपको H.264 आएंगे, जो कि हमारा MP4 compressor है। अदरवाइज़ ये नहीं मिलते हैं आपको, आपको AVI मिलेंगे, बाय डिफ़ॉल्ट आपको AVI मिलते हैं। उसके बाद आपको क्विक टाइम मिल जाएंगे, लेकिन ये कभी कभी नहीं दिखते, बहुत सारे लोगों में नहीं दिखते हैं H.264, जो कि ये बेस्ट कंप्रेसर है MP4 के लिए, जो हम लोग बेसिकली बहुत यूज़ करते हैं रेंडर अपने यूट्यूब चैनल के लिए भी। हम लोग जब मैं वर्क करता हूँ तो H.264 पे ही रेंडर करता हूँ। ओके, तो बहुत सारे यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के मिलेंगे, बट AVI भी अनकम्प्रेस्ड होते हैं, मीन्स इसके जो फाइल साइज होंगे बहुत हेवी होएगा। जस्ट मैं एक एक करके मैं थोड़ा सा दिखा देता हूँ। लाइक मैंने अभी AVI को सिलेक्ट कर रखा है यहाँ पे, एंड then RGB channel है, सब कुछ एज it is रहने दो, एंड then अभी ओके को क्लिक कर दो। एंड then यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, क्लिक करके मैं सेव कर देता हूँ। मैं डेस्कटॉप में जाकर एक फोल्डर, यहीं पे मैं डेस्कटॉप में ही कॉम्प 1 बोलकर मैंने एक्सपोर्ट कर दिया। एंड then render button को आपको क्लिक कर देना है। जब सारे काम हो जाए तो आपको रेंडर बटन पे क्लिक करके उसे सेव कर लो। ओके, तो ये मेरा डन हो गया। ओके, तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैं राइट क्लिक करके दिखा देता हूँ जो मैंने रेंडर निकाला था उसके जो अगर आप प्रॉपर्टीज़ में जाओगे यहाँ पे तो आपको 500 MBs मिल रहे हैं अगर आपने AVI render किया हुआ है तो। ये अनकम्प्रेस्ड होते हैं, then file भी बहुत हेवी हो जाते हैं। तो कभी भी आप AVI में मत करना, अगर आपको फाइल साइज कम चाहिए तो AVI में कभी भी मत करना। अभी मैं क्या करता हूँ, फिर से मैं क्लिक करता हूँ एंड then इस बार मैं H.264 ले लेता हूँ यहाँ पे। तो H.264 पे मैं क्या करता हूँ, मैं सेव करता हूँ अपने कंप्लीट जो भी मैंने बना रखे हैं। तो आप देख सकते हो कि जब ये रेंडर हो रहा है यहाँ पे तो इसके आउटपुट आपको कम मिलेंगे। तो ये है मेरा MP4 जो मैंने H.264 से निकाला है। अगर आप देखोगे दोनों में कंपेयर कर लोगे तो यहाँ पे आपको मिल रहा है 2.43 MB only, 2 MB आप बोल सकते हो कि नियरली 2 MB का आपके पास फाइल है। और कहाँ ये 500 फाइल है, 500 MB के फाइल है। एंड then दोनों की क्वालिटी सेम है। सी, अगर आप क्वालिटी वाइज देखोगे तो दोनों के क्वालिटी आपको सेम ही मिल रहे होंगे, कुछ ऐसे। यहाँ पे भी आप देख लो। तो ये आपका रेंडर सेटिंग्स है। कुछ एक और भी रेंडर सेटिंग है, जैसे कि मान लो मैं इसको फिर से डिलीट कर देता हूँ। एंड then यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इस बार मैं जाता हूँ, क्लिक करता हूँ एंड then यहाँ पे मैं एक और फाइल फॉर्मेट को मैं ले लेता हूँ, I mean extension ले लेता हूँ, जो कि है क्विक टाइम, जो जनरली बहुत लोग यूज़ करते हैं। तो क्विक टाइम भी मैं बहुत यूज़ करता हूँ। क्लिक करो एंड then render को क्लिक करो।
तो यहाँ पे आ गया मेरा MOV file. जब भी आप क्विक टाइम में करोगे तो आपको यहाँ पे MOV file मिलते हैं। ओके, तो आप देख सकते हो कि जब मैंने AVI में जो रेंडर निकाला था वो 500 MB तक चले गए हैं। ये 2 MB only है, तो ये बहुत यूज़ होते हैं। एंड then quick time आपके आधे आ जाते हैं, लगभग 230 MB आते हैं इसके AVI के। ओके, तो ये हमारा डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के आपको मिलते हैं यहाँ पे Rendering. एक और भी चीज़ है, जब भी आप क्विक टाइम में चाहो तो आप निकाल सकते हो, ट्रांसपेरेंट वीडियोस भी निकलते हैं। इवन तो हम लोग एक्चुअली ट्रांसपेरेंट वीडियो ज़्यादा नहीं काम करते, हम लोग जब भी निकालते हैं हम लोग वर्क में, तो हम लोग इमेज सीक्वेंस पे ही मैं वर्क करता हूँ जनरली। जब भी मैं वर्क करता हूँ VFX के लिए या फिर किसी भी चीज़ में करना होता है, तो मैं जब भी रेंडर करता हूँ तो वो हमेशा मैं रेंडर करता हूँ इमेज सीक्वेंस पे, because उसकी क्वालिटी ज़्यादा बेटर होते हैं कंपेयर टू AVI। तो अगर आपको भी निकालने हैं तो क्लिक करके आप जा सकते हो, यहाँ पे क्लिक करो एंड then आप यहाँ पे इमेज सीक्वेंस ले लेना। टिफ टारगा आप कोई भी ले सकते हो यहाँ पे, तो मैं दोनों ही यूज़ करता हूँ। जनरली मैं टिफ यूज़ करता हूँ अपने इमेज सीक्वेंस के लिए। तो अगर आपको भी अगर कुछ प्रोजेक्ट पे वर्क कर रहे हो तो इमेज सीक्वेंस ज़्यादा बेटर है काम करने के लिए, आपके क्लाइंट्स के लिए अगर काम कर रहे हो तो इमेज सीक्वेंस ज़्यादा बेटर है। ओके, अदरवाइज़ अगर आप मान लो यहाँ पे चूज़ भी करते हो, क्विक टाइम भी अगर सिलेक्ट करते हो तो यहाँ पे एक बहुत अच्छी ऑप्शन है RGB plus alpha. अगर आप लेकर रेंडर निकालते हो तो आपके जो वीडियोज़ रहेंगे वो ट्रांसपेरेंट निकलेंगे, बट मेक श्योर कि बैकग्राउंड में कुछ इमेज नहीं होना चाहिए। जैसे कि मान लो अगर मैं ये जो स्काई है इसको अगर मैं डिलीट कर दूं एंड then render करूंगा तो ये कंप्लीट ट्रांसपेरेंट आएगी। जैसे कि मान लो RGB plus को मैंने ले रखा है, पहले तो आप डिलीट कर दो इसे, तो मैंने बैकग्राउंड को कम्प्लीटली हटा रखा है, रिमूव कर रखा है। एंड then मैं रेंडर क्यू में गया एंड then click करके मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जाकर मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ quick time and then RGB के जगह मैं ले लेता हूँ RGB alpha and then आप रेंडर निकाल लो अभी। एंड then देखो रेंडर में क्या होता है, सी, तो ये हो गया हमारे यहाँ पे। तो अगर मैं यहाँ पे देखो अपने वीडियो को फाइल को लेकर आऊँ, डबल क्लिक ले लेता हूँ मैं यहाँ पे, ये देख सकते हो आपको कंप्लीट ये ट्रांसपेरेंट मिल रहा है। मीन्स इसका मतलब यही है कि जब भी आप कॉम्प यहाँ पे मैं सबको हाइड कर देता हूँ ताकि आपको समझ में आए कि क्या हो रहा है। अभी मेरे पास यहाँ पे कोई भी फुटेज नहीं है, मान लो मैंने सबको यहाँ पे ऐसे मिनिमाइज़ कर रखा है, मीन्स थोड़ा सा कोलैप्स कर रखा है इसे। एंड then video footage को मैं यहाँ सबसे टॉप में लेके रखता हूँ, देखो आ गए हैं। अगर मैं इसके नीचे में कोई इमेज रखता हूँ, जस्ट इस वीडियो के नीचे पे मैं स्काई रखता हूँ यहाँ पे, तो आप देख सकते हो कि ये स्काई भी यहाँ पे आ गए हैं। तो वीडियो जो रेंडर है उसको भी आप ट्रांसपेरेंट रेंडर निकाल सकते हो after effects में, बहुत इजी है, कम्प्लीटली इस तरह से निकाल लो। एंड then PNG, जैसे हम लोग इमेजेस में PNG use करते हैं उसी तरह से हम लोग यहाँ पे ले सकते हैं हमारे वीडियो को।
सी कुछ इस तरह से। तो वीडियो भी ट्रांसपेरेंट हो सकते हैं, आप इस तरह से वर्क में ले सकते हो, कहीं पे भी यूज़ में ले सकते हो। एंड then last जो ऑप्शन है हमारे Rendering के, वो आप कर सकते हो अनकॉर्डर के थ्रू। मीडिया अनकॉर्डर आपको इंस्टॉल करने पड़ेंगे अपने सिस्टम में जब H.264 पर रेंडर कर सकते हो। तो बहुत सारे डिफरेंट टेक्निक्स हैं हमारे फाइनल आउटपुट जो आपको निकालना है, तो आप कुछ इस तरह से फाइनल आउटपुट निकाल सकते हो। तो आज का जो हमारा टॉपिक था वो थोड़े से बेसिक थे कि की फ्रेम्स को आप कैसे हैंडल कर सकते हो, किस की फ्रेम में आपका जो एनिमेशन होता है वो थोड़ा स्लो होते हैं, फास्ट होते हैं, वो होते हैं। एंड then render output आप कैसे निकालोगे वो भी मैंने इसमें बताया है। तो ये था आज का हमारा टॉपिक after effects में।
I hope कि आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड then अपना प्यार इसी तरह से बरकरार रखें। मिलते हैं हम लोग after effects के न्यू वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, टेक केयर।